हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको World Mental Health Day, जिसे हिंदी में विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस भी बोला जाता है, इसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा। यह कब मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, कब से इसको मनाने की शुरुआत हुई, इससे जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। मगर दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हर साल World Mental Health Day 10 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस साल World Mental Health Day की थीम सभी के लिए मानसिक स्वास्थ्य है, जिसे इंग्लिश में बोला जाएगा मेंटल health फॉर ऑल। इस दिन को मनाने का मुख्य उद्देश्य लोगों में मानसिक रोगों और उनके खतरनाक प्रभावों के बारे में जागरूकता फैलाना है। इस दौरान लोगों में जागरूकता लाने के लिए सोशल मीडिया में प्रसार प्रचार करने के लिए वेबिनार आयोजित किए जाते हैं। इसके लिए जन जागरूकता के लिए ऑनलाइन बैठक, मानसिक स्वास्थ्य को लेकर पोस्टर, बैनर, रेडियो जिंगल्स के माध्यम से प्रचार किया जा रहा है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस साल पूरी दुनिया वैश्विक महामारी कोविड नाइन्टीन से जूझ रही है, इसलिए कोविड नाइन्टीन के मरीजों को बेहतर सुविधा देने के लिए फोटोग्राफ सोशल मीडिया में प्रसारित किए जा रहे हैं। दोस्तों, जो लोग डिप्रेशन या अवसाद में रह रहे हैं उन्हें अकेला ना छोड़ें, क्योंकि ज़्यादातर लोग ऐसे समय में आत्महत्या कर लेते हैं। कोविड नाइन्टीन के इस संक्रमण काल के दौरान ज़्यादातर लोगों में मेंटल इलनेस होने के बाद भी लोग बीमारी से जूझते हैं और समाज व परिवार में जागरूकता के अभाव में मनोरोग चिकित्सक से परामर्श का लाभ नहीं ले पाते। मानसिक बीमारी किसी भी उम्र में हो सकती है। वर्तमान समय में लॉकडाउन की वजह से स्कूली बच्चों पर ध्यान देने की ज़रूरत ज़्यादा हो गई है। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस इस साल महत्वपूर्ण होने वाला है। यह साल काफ़ी कठिन है। लॉकडाउन और नुकसान होने की वजह से मानसिक स्वास्थ्य पर काफ़ी असर पड़ रहा है। मानसिक स्वास्थ्य को बहुत ज़्यादा नकारा जाता है, लेकिन एक मिलियन से अधिक लोग इस मानसिक विकार के साथ अपनी ज़िंदगी चला रहे हैं और करीब 40 सेकंड में एक व्यक्ति अवसाद से आत्महत्या कर रहा है। दोस्तों, व्यक्ति के लिए शारीरिक स्वास्थ्य के साथ साथ मानसिक स्वास्थ्य भी स्वस्थ रखना बहुत ज़रूरी होता है। कोई भी व्यक्ति मानसिक रूप से स्वस्थ रहता है तो अपनी क्षमता से अधिक कार्य करने की कोशिश करता है, लेकिन व्यक्ति मानसिक रूप से अस्वस्थ रहेगा तो उसकी कार्य क्षमता पर भी असर पड़ता है। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस का मुख्य उद्देश्य विश्व भर में मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दों के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस मनाने का एक मुख्य कारण यह भी है कि विश्व में हर वर्ग के लोगों को इस बीमारी के बारे में पता चले तथा वो उस लिहाज से उसके बचाव हेतु पहले से तैयार रहे। विश्व मानसिक स्वास्थ्य संघ ने साल उन्नीस सौ बानवे में विश्व भर के लोगों के मानसिक स्वास्थ्य देखभाल को वास्तविक रूप देने हेतु विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस की स्थापना की थी। विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO के अनुसार लगभग 450 मिलियन लोग विश्व भर में मानसिक विकार से ग्रस्त हैं। WHO के अनुसार विश्व भर में चार व्यक्तियों में से एक व्यक्ति मानसिक विकार से ग्रस्त है। इनमें लगभग 10 साल से 19 साल के उम्र के व्यक्तियों की वैश्विक रोग भार में 16 फीसदी हिस्सेदारी है। मानसिक रोग बहुत से प्रकार का हो सकता है। इसमें मस्तिष्क से जुड़े प्रत्येक तरह की समस्याओं को शामिल किया जाता है, जैसे एल्जाइमर, ऑटिज्म, डिप्रेशन, तनाव, चिंता, डिसलेक्सिया, कमज़ोर याददाश्त, डर लगना, भूलने की आदत आदि है। मानसिक रोग होने के बहुत से कारण हो सकते हैं। मानसिक रोग होने का अधिक संभावना उन लोगों में होता है जिनके रिश्तेदारों को भी मानसिक बीमारी होती है। न्यूरोट्रांसमीटर स्वाभाविक रूप से वातावरण के प्रभाव में मस्तिष्क के रसायनों को अपने दिमाग तथा शरीर के अन्य भागों में ले जाता है। इनसे जुड़े तंत्रिका तंत्र जब ठीक से काम नहीं करता है तो तंत्रिका तंत्र में कुछ परिवर्तन हो जाते हैं और लोगों को डिप्रेशन की समस्या हो जाती है। कभी-कभी शराब या ड्रग्स के पीने से भी मानसिक रोग हो सकते हैं। मानसिक रोग के कुछ लक्षण इस प्रकार हैं, जैसे कि उदास रहना, व्याकुल होना, मन न लगना, डर लगना, बार-बार मन में परिवर्तन होना, थकान, कमजोरी होना तथा नींद में दिक्कतों का सामना करना आदि। दैनिक कार्यों में भी कभी-कभी असमर्थता तथा भूलने की समस्या होना भी मानसिक रोग के लक्षण हैं। दोस्तों, मानसिक रोग को दूर करने का सबसे बढ़िया उपाय है आत्मविश्वास बढ़ाना तथा खुद की अहमियत एवं कीमत को समझना है। अपने परिवार के साथ थोड़ा समय बिताने की कोशिश करनी चाहिए। मानसिक रोग को दूर करने के लिए अपने आप को जितना हो सके उतना व्यस्त रखें। इस रोग को दूर भगाने का सबसे मुख्य और आसान तरीका मनोचिकित्सक की सलाह लेना भी है। दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव में इसे शेयर करें ताकि उनको भी ये यूजफुल जानकारी मिल सके। और कमेंट बॉक्स में इसके प्रति मान लो कोई भी जो ये डिप्रेशन में जाता है उससे कैसे उभरा जा सकता है, आपकी भी अगर कोई राय है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर उस राय के बारे में बताएं। यदि ऐसा भगवान ना करे कि आपके साथ कभी ऐसा हुआ हो, लेकिन कभी आपका एक्सपीरियंस इसके साथ जुड़ा है तो वह एक्सपीरियंस भी हमें कमेंट बॉक्स में इसके साथ ज़रूर शेयर करें दोस्तों। और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।